हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। सो, आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे टूल को एक्सप्लोर करेंगे जिसे यूज करके आप रियलिस्टिक 3D scenes create कर सकते हो, वो भी डायरेक्टली अपने ब्राउजर में। And the best part, it is completely free to use. और इस टूल को कोई भी यूज कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि आपके पास 3D tools use करने का कोई एक्सपीरियंस हो। और सबसे बेस्ट चीज़ यह है कि ऐसे amazing 3D realistic looking scenes create करने के लिए आपके पास कोई एक्सपेंसिव सेटअप हो ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। इनफैक्ट आप कोई भी पुराना लैपटॉप यूज़ कर सकते हो, बस आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। ये जो टूल है इसका नाम है Spline और इसे यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। और इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा, एक कंप्लीट ओवरव्यू दूंगा कि कैसे ये टूल काम करता है, कैसे इस टूल को यूज़ करना है, क्या क्या इसमें फीचर्स है वगैरह वगैरह, ताकि फ्यूचर में अगर हम कोई भी एडवांस सीन्स बनाए इस टूल को यूज़ करके तो आपको सीखने में या फॉलो करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। और इन 3D scenes को आप अपने वेबसाइट पर डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो, जिससे आपकी वेबसाइट स्टैंड आउट भी करेगी और काफ़ी ज़्यादा डायनामिक लगेगी। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी दिखाऊंगा कि वेरिएबल्स यूज़ करके आप क्या-क्या चीज़ें अचीव कर सकते हो और रिसेंटली Spline एंड Webflow के integration से क्या-क्या नई चीज़ें पॉसिबल हुई है, तो हम ये सारी चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे आज के इस वीडियो में। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप में से 71% लोग मेरा वीडियो तो देखते हैं पर यार सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ इस बार कर देना और वीडियो को लाइक कर देना ताकि मुझे पता चले कि आपको ऐसे टाइप का कंटेंट पसंद आ रहा है। तो एम करते हैं 3000 लाइक्स का इस पर्टिकुलर वीडियो पे। I know आप लोग कर दोगे। तो अब बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, यहाँ पर हूँ मैं Spline dot design website पर। आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो भी ब्राउज़र है, आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हो, क्रोम हो गया, ब्रेव हो गया या माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया, उस पर जाकर आपको बस सर्च करना है Spline डॉट डिज़ाइन। और क्योंकि ये ब्राउज़र बेस्ड टूल है तो आप कोई भी बाबा आदम ज़माने का लैपटॉप भी यूज़ करोगे तो उस पर ये आराम से काम करेगा। बस आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए, ठीक है। और सबसे पहली बात, ये फ्री है, इसके कुछ पेड प्लान्स भी है बट हमारा फ्री में काम चल जाएगा, तो हमारे हमें पेड प्लान्स की ज़रूरत वैसे तो इनिशियल स्टेज में नहीं होती। तो आप फ्री में आपको सारे फीचर्स वगैरह भी मिलते हैं। और फीचर्स की बात की जाए तो भाई ये टूल में भर भर के आपको फीचर्स मिलेंगे। सबसे पहला तो है रियल टाइम कोलैबोरेशन। यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर आप 2-3 लोग की अगर आपकी टीम है तो आप साथ में मिलकर एक ही प्रोजेक्ट पर एक ही टाइम पर काम कर सकते हो। फिर 3D modelling tool use करके आप कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्रिक शेप्स वगैरह भी क्रिएट कर सकते हो। फिर आता है एनिमेशन, सो आप कुछ रियली इंटरेस्टिंग एनिमेशंस वगैरह क्रिएट कर पाओगे। इंटरैक्टिव एक्सपीरियंस, तो आप एलिमेंट्स को एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट भी करा सकते हो। मटेरियल लेयर्स, यहाँ पर क्या होता है कि आप कोई भी जो ऑब्जेक्ट या आपका 3D मॉडल है उस पर जैसे चाहे मटेरियल्स ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शंस और बहुत सारे रेडीमेड मटेरियल्स देखने मिल जाते हैं, जैसे वुड टेक्सचर्स, क्रोम हो गया, मेटल टेक्सचर्स हो गया, वो हम आगे देखेंगे वीडियो में जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं।
और फिर आता है अगर आपको 3D स्कल्पटिंग वगैरह करने हैं, कुछ ऑर्गेनिक शेप्स वगैरह बनाने हैं, तो वहाँ पर आप 3D स्कल्पटिंग भी कर सकते हो। फिर आता है फिजिक्स, तो अगर आपको जैसे कोई बॉल गिरते हुए दिखाना है, कोई फिजिक्स स्टिमुलेशन बनाना है, तो वो भी आप इसमें क्रिएट कर पाओगे, which is quite advance I think. और फाइनली आप गेम कंट्रोल्स वगैरह भी इसमें असाइन कर सकते हो। तो फीचर्स से भाई लबालब भरा हुआ है ये टूल, और चेकआउट करेंगे इसे कि कैसे इसे यूज़ किया जाता है। और by the end of this video आपको एक बेसिक ओवरव्यू मिल जाएगा कि इस टूल को आप कैसे यूज़ कर सकते हो। तो हम देखेंगे कि कैसे आप क्रिएट कर सकते हो एक कंप्लीट सीन और कैसे 3D एलिमेंट्स आप बना पाओगे। रेंडरिंग टाइम कुछ भी नहीं होगा, रियल टाइम रेंडरिंग होगी, और आप इन सारी चीज़ों को अपनी वेबसाइट में भी इंटीग्रेट कर सकते हो और, और अपनी जो वेबसाइट का लुक एंड फील है वो नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हो। तो स्टार्ट करने के लिए बस आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। फिर आपकी जो लॉगिन डिटेल्स है वो मांगेगा। अब मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लॉगिन कर रखा था तो इसने नहीं मांगा, बट नॉर्मली आपका जो ईमेल आईडी है उससे लॉगिन कर लेना। और ये है इसका बेसिक इंटरफेस। अगर आपको फिग्मा आता है ना तो आपके लिए ये सॉफ्टवेयर बहुत ही ज़्यादा ईजी होगा सीखना। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें कुछ ट्यूटोरियल्स मिल जाते हैं जो इन्होंने खुद ने बनाए हैं और बहुत ही एडवांस ट्यूटोरियल है, बहुत ही इन डेप्थ और अच्छे तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। जैसे अगर आपको ये बहुत ही cool looking 3D cube scene बनाना है तो वो कैसे बनाना है, तो इन डेप्थ ट्यूटोरियल है 11 मिनट का, तो आप देखकर इसे बना पाओगे, जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। फिर बहुत सारे अलग-अलग एलिमेंट्स पर इन्होंने ट्यूटोरियल बनाए हुए हैं। अगर आपको इस तरीके के एवेटार्स क्रिएट करने हैं या डार्क कीबोर्ड थीम पर कोई एलिमेंट बनाना है या पूरा मिनी रूम बनाना है, तो 4 पार्ट में उन्होंने पूरा एक ट्यूटोरियल दिया हुआ है। तो बहुत इन डेप्थ ट्यूटोरियल्स है और बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आपको यहाँ पर देखने मिल जाएंगे। फिर आता है इनकी लाइब्रेरी आती है जहाँ पर कुछ रेडीमेड एलिमेंट्स है जो आप यूज़ कर सकते हो। So that is the thing. अब दूसरा जो फीचर है जिसके बारे में बात करना चाहूँगा या अपडेट है जिसके बारे में बात करना चाहूँगा वो है screen resize, and that is very very important. तो यहाँ पर मेरे पास एक सीन है, अगर मैं इसे प्ले करूँ तो इस तरीके से जब कभी भी मैं इसे अपने वेबसाइट पे ऐड करूँगा तो कुछ इस तरीके का दिखेगा। बट मान लीजिए अगर मैं अपनी वेबसाइट को मोबाइल, मोबाइल में देखता हूँ तो इस तरीके से स्क्रीन साइज चेंज होती है और उस तरीके से ये जो एलिमेंट है ये अपने साइज़ को ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेगा डिपेंडिंग कि हम अपनी वेबसाइट को किस डिवाइस पर प्रीव्यू कर रहे हैं। So I think this is a really great update and this can be super super useful. Next जो चीज़ है जिसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा वो है मटेरियल लाइब्रेरी। जैसे कि हमने देखा कि बहुत सारे मटेरियल्स हमें देखने मिल जाते हैं इनकी लाइब्रेरी में, और ये जो लाइब्रेरी है ये कंटिन्यूसली अपडेट होते रहती है। तो आप जाकर इन सारे मटेरियल्स को एक्सेस कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट में जैसे आपको चाहिए वैसे। तो आपको ज़ीरो से मटेरियल क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली मटेरियल ऐड करो और इन्हें जैसे चाहिए अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट जो चीज़ है वो है Spline व्यूअर। इसमें क्या है कि मान लीजिए आपको ऐसे टाइप का एनिमेशन अपने वेबसाइट पर ऐड करना है, तो हम, आपने एक कोई भी डिज़ाइन या सीन क्रिएट किया और उस पर आपने इस तरीके का एनिमेशन दिया हुआ है। तो अगर आपको ऐसा सीन और एक्सपीरियंस क्रिएट करना है अपनी वेबसाइट पर तो आप Spline व्यूअर एक्सपोर्ट से उसका कोड एम्बेड करके उसको अपनी वेबसाइट पर इंटीग्रेट कर सकते हो।
तो इस तरीके से अगर आपको अलग-अलग कोई सीन्स ऐड करने हैं, जैसे यहाँ पर ये सीन है, जैसे स्क्रॉल करने पर ये जो क्यूब है ये अपनी शेप बदलता है। तो अगर मुझे ये स्पेसिफिक एनिमेशन या ऐसे टाइप का कोई एनिमेशन ऐड करना है अपनी वेबसाइट पर स्क्रोलिंग से रिलेटेड, तो मैं इस इस कोड को अपने वेबसाइट पर पेस्ट कर सकता हूँ। वैसे ही बहुत सारे यहाँ पर चीज़ आपको देखने मिल जाती है, जैसे स्क्रॉल पर ये छोटा बड़ा हो रहा है, फिर ये है कि ये माउस का जो कर्सर है उसे फॉलो कर रहा है। तो अगर ऐसे टाइप की आपको एनिमेशन ऐड करना है तो अगेन ये कोड है। फिर ये है जहाँ पर सारे एलिमेंट्स मेरे कर्सर पे फोकस कर रहे हैं, विच इज़ रियली नाइस. फिर ये है एक और एक सेक्शन हमें मिल जाता है। और ये सारे जो टूल्स है ये Spline को सपोर्ट करता है integration में। तो अगर आपको इंटीग्रेट करना है तो ये इंपॉर्टेंट है कि आपकी जो वेबसाइट है ये इन टूल्स के ऊपर ही बनी हुई है और बहुत सारे टूल्स है जो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और एक न्यू फीचर जो रिसेंटली Spline में ऐड हुआ है, जिसके बारे में मैंने इंट्रो में भी बात की थी, वो है वेरिएबल। अब वेरिएबल ये जो फीचर है ये आपको अलाउ करेगा ट्रूली इंटरैक्टिव और डायनामिक 3D एक्सपीरियंस देने की अपने यूज़र को जो भी आपकी वेबसाइट विजिट करेगा। तो यहाँ पर मेरे पास एक बहुत ही बेसिक सा सीन है। अगर मैं इसके प्रीव्यू मोड में जाऊँ या प्ले मोड में जाऊँ तो यहाँ पर हम इस तरीके से इंटरेक्ट तो कर ही सकते हैं, बट इस तरीके से ना मैं बटन्स ऐड कर सकता हूँ और एक मिनी सा कोई 3D डायनामिक सीन या कोई गेम छोटा सा बना सकता हूँ और अपनी वेबसाइट को और भी ज़्यादा डायनामिक लुक में इस तरीके से दे सकता हूँ। और वेरिएबल से रिलेटेड इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स, इन डेप्थ ट्यूटोरियल्स बनाए हुए हैं, तो वो जाके आप चेकआउट कर सकते हो अगर आपको सीखना है कि इसे कैसे बनाया जाता है। And finally, one of the most recent and exciting update that I wanted to share is the recent integration of Spline and Webflow. इस integration से काफ़ी सारे न्यू पॉसिबिलिटीज़ ओपन हो जाती है for easily creating interactive 3D web experience बिना किसी वेबसाइट कोडिंग के। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर ये वेबसाइट ओपन की है और देख सकते हो कि कितना डायनामिक लग रहा है। जैसे ही मैं कर्सर अपना जहाँ पर भी मूव करूँ, ये एनालॉग रिमोट उसके हिसाब से इंटरेक्ट करता है। और सेम चीज़ यहाँ पर भी जैसे ही मैं स्क्रॉल करूँ तो देख सकते हो ये एनालॉग रिमोट को ऐसे मूवमेंट अपनी वेबसाइट में ऐड करने की वजह से ये कितनी ज़्यादा डायनामिक लगती है और, और यूज़र एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा एनहांस हो जाता है। और फाइनली जो चीज़ है जिसके बारे में बात करना चाहूँगा वो है Spline की कम्युनिटी। ये कम्युनिटी बहुत बड़ी है और बहुत अमेजिंग कंटेंट यहाँ पर डिज़ाइनर्स ने अपलोड किया हुआ है, तो आप जाके इन्हें चेकआउट कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हैं। और you know सबसे बेस्ट चीज़ क्या है, जैसे कि अगर मुझे मान लीजिए इस बंदे का ये डिज़ाइन पसंद आता है तो मैं डायरेक्टली जाकर देख सकता हूँ कि इस बंदे ने ये डिज़ाइन को कैसे बनाया है, उससे आइडियाज़ या रेफरेंसेस ले सकता हूँ। So that is a wrap guys. So क्या सोचते हो आप इस टूल Spline के बारे में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपका इंटरेस्ट है यूआई डिज़ाइन सीखने में तो मेरी ये वाली प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करें। चाहो तो मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हो डोप डॉट मोशंस और Nikhil Pawar पे। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.